नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। क्या आज टूट जाएगी KK Pathak की ये परंपरा? इस IAS अधिकारी पर पूरे बिहार की नज़र टिकी हुई है। हम बात कर रहे हैं बिहार के नए एसीएस, शिक्षा विभाग के नए एसीएस एस सिद्धार्थ की। दरअसल राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में शिक्षकों और कर्मचारियों के लंबित वेतन व पेंशन समेत अन्य संकट का समाधान शीघ्र होने की उम्मीद है। राज्यपाल ने इस संबंध में बैठक बुलाई है। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बुधवार को राजभवन में सभी कुलपतियों के साथ बैठक करेंगे। इसमें शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ, सचिव वैद्यनाथ यादव तथा उच्च शिक्षा निदेशक रेखा कुमारी बुलाई गई हैं। ये तय माना जा रहा है कि विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ बैठक में शामिल होंगे। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के पद से KK Pathak के लंबे अवकाश पर जाने के बाद राजभवन व कुलाधिपति कार्यालय ने पहली बार कुलपतियों की बैठक बुलाई है। इसके पहले KK Pathak के अपर मुख्य सचिव के कार्यकाल में कुलाधिपति कार्यालय में बुलाई गई बैठक में अपर मुख्य सचिव KK Pathak बुलाए गए थे, लेकिन पाठक नहीं गए थे। अब देखने वाली बात यह भी होगी कि एस सिद्धार्थ इस मीटिंग में शामिल होते हैं या नहीं। शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक डॉक्टर एस सिद्धार्थ राजभवन में आयोजित बैठक में शामिल होने जाएंगे ताकि विश्वविद्यालयों में व्याप्त वित्तीय संकट का समाधान का रास्ता निकल सके। बैठक में विश्वविद्यालयों के सभी कुलपति, वित्तीय परामर्शी, कुलसचिव एवं वित्त पदाधिकारी शामिल होंगे। राजभवन में होने वाले बैठक का एजेंडा तय कर दिया गया है। इसमें विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों की वित्तीय स्थिति यानी आंतरिक स्रोत की राशि प्रबंधन सहित वित्तीय वर्ष 2024-25 के प्रस्तावित बजट की राशि विमुक्ति पर विचार विमर्श, विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों के पीएल खाते, बैंक खाते एवं फिक्स्ड डिपॉजिट के रूप में उपलब्ध राशि की जानकारी के लिए दिए गए प्रपत्र पर चर्चा, वित्तीय वर्ष 2024-25 के पूर्व के वित्तीय वर्षों 22-23 एवं 23-24 में विमुक्त राशि का शेष पैसे तथा सीएजी के अंकेक्षण प्रतिवेदन के अनुपालन पर विचार विमर्श शामिल है। गौरतलब है कि पटना हाईकोर्ट ने 3 मई को विश्वविद्यालयों के बैंक खातों पर शिक्षा विभाग की रोक के आदेश को स्थगित करते हुए पहले वित्तीय वर्ष का बकाया चुकाने का आदेश दिया था। अब हाईकोर्ट इस मामले की सुनवाई 25 जून को करेगा। कार्यभार संभाल रहे शिक्षा विभाग के नए एसीएस एस सिद्धार्थ ने 12 जून को एक और बैठक बुलाई है, लेकिन सचिव बैद्यनाथ यादव ने फिर से कुलपतियों को एजेंडे के साथ सीधे पत्र लिखा है। शिक्षा विभाग और कुलाधिपति सचिवालय के बीच गतिरोध हाईकोर्ट पहुंच चुका है। राजभवन ने भी आज 12 जून को सभी कुलपतियों की बैठक बुलाई है। तो अब देखना है कि KK Pathak की तरह ही एस सिद्धार्थ राजभवन जाते हैं या नहीं जाते हैं और एस सिद्धार्थ एक अलग तरह के IAS ऑफिसर हैं और ज़मीन से जुड़े हुए IAS ऑफिसर हैं। वो बहुत ही सिंपल तरीके से रहते हैं और उम्मीद है कि एस सिद्धार्थ जो है वो राजभवन में जाएंगे और राज्यपाल से मुलाकात करेंगे, बैठक में शामिल होंगे। तो फिलहाल ये देखने वाली बात होगी कि KK Pathak की परंपरा को ये बनाए रखते हैं सिद्धार्थ या तोड़ देते हैं, यानी परंपरा वही, क्योंकि KK Pathak किसी भी बैठक में नहीं जाते थे। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। आपका क्या कहना है इस वीडियो पर, ये सब हमें कमेंट सेक्शन में जाकर के ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। धन्यवाद।